Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे लंबे बैंगन की बहुत ही टेस्टी मसालेदार सब्जी, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लंबे बैंगन की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार लंबे वाले बैंगन लिए हुए हैं। ध्यान रखें बैंगन ताज़े होने चाहिए, यानी कि बैंगन के अंदर बीज नहीं होने चाहिए, एकदम सॉफ्ट बैंगन आपको लेना है। इन्हें हमने पानी से अच्छे से धो लिया हुआ है। इसके बाद हम बीच से ऐसे चीरा लगा देंगे। ये देखिए, इस तरह से हम बैंगन को बीच से कट कर लेंगे। क्या होता है कि बैंगन जो होते हैं वो बहुत जल्दी काले हो जाते हैं, तो ये काम आपको फटाफट करना है। देख लीजिए, अगर इनमें कोई कीड़ा वगैरह हो तो आप उसे काट के निकाल दीजिए। यहाँ पर हमने बैंगन को काट लिया हुआ है। इसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि हमारे जो बैंगन हैं वो अगर बाहर भी ऐसे थोड़ी देर रखे रहेंगे तो ये काले नहीं होंगे। यहाँ पर बैंगन को हमने इस तरीके से मसाला लगा दिया हुआ है। चूँकि ये बैंगन थोड़े से बड़े साइज़ के हैं तो हम इन्हें बीच से ऐसे दो टुकड़े में कट कर देंगे, ताकि जब हम इन्हें अच्छे से फ्राई करें तो ये अच्छे से फ्राई हो जाए। अब गैस में हमने एक कढ़ाई रखी हुई है। फोर टेबल स्पून के जितना मैंने सरसों का तेल डाला है। तेल गरम हो जाएगा। यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा है, एक चम्मच सौंफ है, चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन है, दो चुटकी हींग है, आधा चम्मच राई है और चौथाई छोटी चम्मच हमने कलौंजी ली हुई है। ये सारे खड़े मसाले इसमें डालना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसी से इसमें अच्छा टेस्ट आएगा। ये डाल देंगे और हल्का सा भून लेंगे। जैसे ही मसाले हल्के से भून जाएंगे हम इसमें ये अपने मसाला लगे हुए बैंगन भी इसमें डाल देंगे। फ्लेम को इस टाइम पे हमें मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम में हम इस तरीके से बैंगन को हल्का सा फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन और हरी मिर्च को मैंने कूट के डाला हुआ है। आप चाहे तो लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। फ्रेश दरदरा कूट के डालेंगे तो इसका फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा आएगा। हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे काला नमक। सफ़ेद नमक हमने पहले भी मसाले में इसमें लगाया हुआ था बैंगन के ऊपर, तो यहाँ पर अब हमें काला नमक का इस्तेमाल करना है। इससे बैंगन की भुजिया में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम क्या करेंगे कि ऐसे ढक देंगे और ढक करके सब्जी को दो से तीन मिनट तक धीमी आंच में पका लेंगे। बस तीन मिनट में ही बैंगन जो है अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन मिनट तक इसे ढक के पकाया हुआ है। हमारे बैंगन अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और इसी के साथ साथ हम इसमें एक चम्मच अचार का मसाला डालेंगे। आप मिर्च के अचार का या आम के अचार का कोई भी मसाला डाल सकते हैं। इससे इस सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप एक बार इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने मिर्च का मसाला डालने के बाद थोड़ी देर बैंगन को और भून लिया हुआ है। बाद में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और।
ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी लंबे बैंगन की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार है, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बिना किसी झंझट के बहुत ही टेस्टी सब्जी पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं या पराठे के साथ खाएं या दाल के साथ साइड डिश के रूप में बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के।